नमस्कार साथियों, और आप सभी का Literature Lovers में बहुत बहुत स्वागत। मैं हूं AKSRajveer और आज के इस सेशन में हम लोग पढ़ने वाले हैं William Shakespeare की एक tragedy, नाम है इसका Othello. दोस्तों ये जो tragedy है बहुत जबरदस्त tragedy है और कंप्लीटली मैं इसे पूरा करने वाला हूं वीडियो में। अगर आप Literature Lovers के किसी कोर्स से जुड़ना चाहते हैं तो आप इन नंबर्स पर कॉल करके या मैसेज करके जानकारी ले सकते हैं, या फिर हमारे Literature Lovers App को डायरेक्टली डाउनलोड कर लीजिए गूगल प्ले स्टोर से, आपको पूरी जानकारी वहां पर भी मिल जाएगी। दोस्तों जो ये प्ले है, नाम है इसका Othello, इसे और एक नाम से जाना जाता है the tragedy of Othello, the tragedy of Othello और the Moor of Venice, इस टाइटल के साथ भी इसे जाना जाता है। ये tragedy अप्रॉक्सीमेटली गाइड 1602 से 1604 के टाइम पीरियड में लिखी गई थी। William Shakespeare की जो ग्रेट ट्रेजेडीज आती हैं वो इसी के अराउंड में आती हैं, जिनमें से हैमलेट, Othello, किंग लियर और मैकबेथ, ये चार ग्रेट ट्रेजेडीज हैं William Shakespeare की। दोस्तों इस प्ले का जो मेन सोर्स है वो है हेक्टोमिथी नाम का एक वर्क। इस वर्क को लिखा था किसने? जिराल्डी सिंथियो ने। वर्क आया था 1565 के टाइम पीरियड में। इस प्ले में अगर हम देखें तो जो मेन थीम है वो सेक्सुअल जेलसी और ट्रस्ट इशू जैसे आ, मतलब बेसिकली इन थीम्स को एक्सप्लोर किया गया है इस प्ले के अंदर। इसे tragedy of passion भी कहा जाता है और इसका जो विलेन है, विलेन बहुत ही जबरदस्त एक विलेन है, नाम है इसका इयागो, और इसके लिए आपके सैमुअल टेलर कॉलरिज कहते हैं मोटिवलेस मैलिग्निटी, क्योंकि ये इंसान इयागो जो है बहुत ही ज्यादा स्कीमी है। प्ले की अगर मैं सेटिंग की बात करूं तो ये प्ले दो जगहों पर सेट है, एक तो है वेनिस और दूसरा है गाइज इसका प्लेस जिसका नाम है Cyprus, C Y P R U S, C Y P R U S, Cyprus. तो ये दो जगह इसकी सेटिंग है। पहले के कुछ इंसिडेंट वेनिस में होंगे और इसके बाद ये सेट हो जाएगा जाकर के सेटिंग होगी इसकी साइप्रस। प्ले को हम लोग शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों मैं आपको कैरेक्टर्स का इंट्रोडक्शन दे दूं। देखिए Othello तो इसका मेन कैरेक्टर हो गया, बोले तो ये ट्रेजिक हीरो है इस प्ले का, जिसमें बहुत ज्यादा जेलसी है और पैशन है, और इसी वजह से जो है अपनी वाइफ डेस्डेमोना को मार देता है। डेस्डेमोना कौन है? तो डेस्डेमोना डॉटर है एक वेनिस का सेनेटर है जिसका नाम है ब्राबेंटियो, ये इसकी डॉटर है और इसने शादी किया था Othello से। Othello एक मूर है, मूर बोले तो जो ब्लैक मैन होते हैं, तो ये ब्लैक है।
और इसके बाद इयागो नाम का एक कैरेक्टर है, विलेनियस कैरेक्टर है। ये क्यों Othello से नाराज है और क्यों इतना ज्यादा स्कीम क्रिएट करता है? है तो इसका इंसाइन इसके नीचे काम करने वाला, लेकिन ये इसलिए बहुत ज्यादा गुस्सा है क्योंकि Othello ने इसके साथ इसे लगता है गलत किया है, कैसियो को प्रमोट कर दिया है, उसे ल्यूटिनेंट बना दिया है, लेकिन इयागो को नहीं, इसलिए ये बहुत ज्यादा नफरत करता है। एमिलिया जो है ये इयागो की वाइफ है और डेस्डेमोना की ये मेड सर्वेंट है, यानी इसके लिए डेस्डेमोना के लिए काम करती है। रोड्रियागो नाम का कैरेक्टर, इसके पास पैसा रुपया खूब अच्छा खासा है, ये बहुत ज्यादा जेलस है, ये प्यार करता है डेस्डेमोना से, लेकिन जब इसे पता चलता है कि Othello से डेस्डेमोना ने शादी कर ली, तो ये और इयागो दोनों लोग मिल करके, वैसे तो पूरी की पूरी स्कीम इयागो ही क्रिएट करता है, लेकिन उसमें रोड्रियागो भी शामिल रहता है और टारगेट बनाते हैं ये लोग माइकल कैसियो को। बियनका नाम की यहां पर एक गर्ल कैरेक्टर है, बाय the way ये एक प्रोस्टिट्यूट है और ये प्रोस्टिट्यूट साइप्रस में रहती है और ये प्यार करती है किससे? कैसियो से। जो यहां पर जो ये रुमाल रहती है ना, तो उसको कैसियो जो है बियनका के पास ही लेकर के जाता है कि इसकी तुम एक कॉपी बना दो, और कैसियो के रूम में पहुंचाता कौन है? तो ये इयागो पहुंचाता, पहुंचाता है। इयागो के पास कैसे वो रुमाल पहुंची थी? एमिलिया ने चोरी करके दिया था, चुरा करके ले आई थी Othello के घर से, है ना। अब इसके बाद बात करूं ब्राबेंटियो, तो ये डेस्डेमोना के फादर हैं और वेनिस का एक सेनेटर है। ड्यूक ऑफ वेनिस कौन है? ड्यूक ऑफ वेनिस वो है जिनके अंडर में Othello काम करता है। इसके बाद मोन्टानो नाम का एक कैरेक्टर है, ये साइप्रस के गवर्नर हैं। लॉर्डविको, ग्रेसियानो और क्लॉन, ये और भी कैरेक्टर हैं, क्लाउन, ये और भी कैरेक्टर हैं इस प्ले में। अब मैं शुरू करूंगा इसकी मेन स्टोरी का। ये कहानी शुरू कहां से होती है? तो शुरू होती है ये कहानी वेनिस से। इयागो और रोड्रियागो ये दोनों लोग बातचीत करते हैं। किस लिए बातचीत करते हैं? वेनिस की स्ट्रीट में है दोनों लोग, और क्या बातचीत कर रहे हैं रोड्रियागो और इयागो। रोड्रियागो बहुत गुस्से में है, इयागो से कहता है कि डेस्डेमोना ने Othello से शादी कर ली और मैंने तुमसे कहा था कि कैसे भी हो मेरी शादी तुम डेस्डेमोना से करवाओ। अब क्योंकि इयागो Othello के अंडर में काम करता है तो ओपन तो दिखा नहीं सकता कि मैं हेट करता हूं, लेकिन कहता है कोई बात नहीं, तुम्हें परेशान होने की जरूरत नहीं है, मेरे पास कुछ स्कीम है। इयागो यहां पर दिखाता है कि वो कितना ज्यादा Othello से नफरत करता है। रोड्रियागो से कहता है कि यार डेस्डेमोना तुम्हारी चली गई तो तुम्हारे साथ गलत हुआ। बोला मेरे साथ भी एक गलत हुआ है। वो गलत क्या हुआ है कि कैसियो को प्रमोट किया गया है, ल्यूटिनेंट उसे बना लिया है, लेकिन मुझे नहीं, है ना। यस, अब ये कहता है यागो कि एक काम करते हैं कि चलो हम लोग चलते हैं ब्राबेंटियो के घर और वहां पर हम लोग ये चिल्लाते हैं कि जो ब्रावेंटियो की बेटी है जिसका नाम है डेस्डेमोना, उसको जो है Othello उठा ले गया है, कहें तो भगा करके ले गया है। ये वाली बात ब्रावेंटियो को बताते हैं। ब्रावेंटियो को ये वाली बात नहीं पता थी। ये लोग जाते हैं वहां पर चिल्लाते हैं। ब्रावेंटियो देख नहीं पाता कि बाहर कौन चिल्ला रहा है और इयागो ये चाहता भी नहीं कि इसे कोई देख ले, इसलिए जाकर के चिल्लाते हैं। और ब्रावेंटियो जैसे ही अपने घर में देखता है कि उसकी बेटी डेस्डेमोना नहीं है, यकीन हो जाता है कि डेस्डेमोना चली गई, शायद भाग गई किसी के साथ। अब ये जो है रोड्रियागो को इयागो छोड़ करके तुरंत वहां से भागता है और Othello के पास आ जाता है, इसलिए कि कहीं ब्रावेंटियो देख ना ले, क्योंकि ब्रावेंटियो बताएगा कि मुझे बताया किसने है, तो इसीलिए तुरंत वहां से ये भाग आता है। जैसे ही इयागो Othello के पास आता है तो Othello के पास कैसियो भी जाता है। कैसियो के पास मैसेज है, मैसेज है ड्यूक ऑफ वेनिस का कि जल्दी से आपको आना है। Othello को ड्यूक ऑफ वेनिस ने बुलाया हुआ है और बुलाया किस लिए है, क्योंकि जो है ऑटोमन जो टर्क्स हैं उन्होंने अटैक किया हुआ है कहां पर, साइप्रस में। तो साइप्रस को जो है ऑटोमन टर्क्स के इन्वेशन से बचाना है, उनके अटैक से बचाना है, इसीलिए Othello को भेजा जाएगा साइप्रस। तो अब ये जो है कैसियो Othello को लेकर के जाएगा कहां पर, वो जो है ड्यूक ऑफ वेनिस की कोर्ट में। ब्रावेंटियो क्योंकि ऑलरेडी ये सेनेटर है, ये भी कहता है कि मैं भी वहां पर पहुंचूंगा और देखूंगा कि क्या हुआ है। मतलब ब्रावेंटियो कहीं ना कहीं ये कहना चाहता है कि Othello ने मेरी बेटी के साथ गलत किया। अच्छा, ये क्यों कहना चाहता? क्योंकि इसे बिल्कुल भी Othello पसंद नहीं है। अब ये ब्रावेंटियो वहां पर कोर्ट में पहुंचा, Othello को आदेश दिया गया, ड्यूक ऑफ वेनिस ने कहा कि देखो तुम्हें साइप्रस जाना होगा, वहां पर अटैक हो रहा है, टर्क अटैक कर रहे हैं साइप्रस पर, इसीलिए वहां पर जाओ और वहां की सेफ्टी सुनिश्चित करो। Othello ने कहा ठीक है। ब्रावेंटियो ने कहा कि देखिए मेरे साथ बहुत गलत हुआ है, मेरी बेटी के ऊपर विचक्राफ्ट करके इस Othello ने उसके साथ शादी कर ली, तमाम सारे इल्जाम लगाए इस ब्रावेंटियो ने, लेकिन Othello को भी मौका दिया गया बोलने के लिए। बट क्यों मौका दिया गया? क्योंकि भाई दोनों पक्ष होने चाहिए ना। तो यहां पर यह क्लियरली बताता है Othello कि देखिए हुआ क्या है, मैंने उस पर कोई विचक्राफ्ट नहीं किया। बाय the way वो क्यों मुझसे इतना ज्यादा इंप्रेस हो गई? क्योंकि उसने मेरी कहानियां सुनी, एडवेंचर की, वॉर की, जर्नी की मेरी तमाम सारी कहानियां सुनी है और इसीलिए डेस्डेमोना मुझसे इंप्रेस्ड है और उसने मुझसे शादी की है। डेस्डेमोना भी वहां पर पहुंच जाती है और डिफेंड करती है अपने हस्बैंड को, बोले तो Othello को, कि यस मैंने ये शादी अपने मन से की है, है ना। अब इसके बाद Othello को आदेश दे दिया गया। ये बहुत गुस्साता है उस समय, कहता है कि देखो मूर, एक बात ध्यान से सुन लो, आज इसने अपने इस फादर को धोखा दिया है, यानी मुझे धोखा दिया है, हो सकता है कि कल ये लड़की तुम्हें भी धोखा दे Othello. Othello को कोई फर्क नहीं पड़ता इससे। Othello जो है अपने सारे लोगों को जिनको जिनको लेकर के साइप्रस जाना था, तो Othello साइप्रस के लिए अब रवाना हो जाएगा। अब साइप्रस के लिए कौन-कौन जाने वाला है? डेस्डेमोना ने कहा कि मैं भी चलने वाली हूं, तो Othello, डेस्डेमोना, एमिलिया इसकी असिस्टेंट, रोड्रियागो, इयागो और कैसियो, ये सारे लोग साइप्रस जाने वाले हैं। अब यहां से अभी तक वेनिस सेटिंग थी इस प्ले की, अब यहां से सेटिंग हो गई चेंज, अब हो गई कहां पर? साइप्रस में। साइप्रस में क्या हुआ कि जो टर्किश, जो, अ, मतलब ऑटोमन टर्क्स का जो अटैक होने वाला था वो अटैक डिस्ट्रॉय हो गया। बट क्यों? क्योंकि जो टर्किश फ्लीट जहां से आ रही थी वहां पर आया एक भयानक तूफान और उस तूफान की वजह से सब कुछ खत्म हो गया। और ये लोग पहुंचे, Othello, डेस्डेमोना, एमिलिया, ये सारे लोग पहुंच गए साइप्रस। साइप्रस जब पहुंचे तो एक मैसेंजर आया, मैसेंजर ने सारी बात बताई कि जो <clears throat> जो टर्क्स आ रहे थे उनकी जो फ्लीट आ रही थी वो पूरी की पूरी डिस्ट्रॉय हो चुकी है, है ना। और आकर के जैसे इसने ये इंफॉर्मेशन दी तो यहां पर Othello को बहुत ज्यादा खुशी हो गई। बाय the way अगर यहां पर हम देखें तो साइप्रस में कैसियो, इयागो, रेड्री-, रोड्रियागो, डेस्डेमोना और एमिलिया, ये लोग Othello से पहले आ जाते हैं। Othello एक सेपरेट जो है शिप में आता है। आगे सारे लोग, और यहां पर जो है जब ये इंफॉर्मेशन मिली, Othello ने कहा कि भाई अब तो पार्टी होगी, अच्छे से हमारा सेलिब्रेशन होगा रात में। सेलिब्रेशन का उसने आदेश दे दिया। इयागो यहां पर कहता है कि अब जो है मेरे लिए राइट टाइम होगा क्या करने का, उकसाने का, इस मैटर को उलझाने का। उधर जो रोड्रियागो है वो ये कहता है कि इयागो अब तुम्हें कोई मौका नहीं मिलने वाला है कि तुम कैसे भी बदला ले लो। वो कहता है परेशान नहीं हो, बहुत ही क्लोज हूं मैं उस मैटर के। रात में जब पार्टी हुई तो इयागो ने क्या किया, इयागो ने जो है एक प्लान किया। उसने कैसियो को खूब दम से पिलाया, खूब बढ़िया से पिला दिया, और पिलाने के बाद इसने क्या किया, इसने रोड्रियागो से कहा कि तुम एक काम करो, तुम कैसियो को उकसाओ, और जब तुम कैसियो को उकसाओगे तो फिर यहां पर मामला बदलेगा। इसने रोड्रियागो ने वही काम किया। दोनों ये जो है कैसियो रोड्रियागो का पीछा करता है। इसी बीच में जो है मोन्टानो आ जाते हैं और वो क्या करते हैं, वो इनके बीच में आ जाते हैं। बट क्यों बीच में आ जाते हैं भाई, बचाने के लिए कि नहीं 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 ऐसा नहीं होना चाहिए। तो क्या हुआ कि कैसियो ने इन्हीं को स्टैब कर दिया। जब इनको स्टैब कर दिया तो अब जो है मामला गड़बड़ हो गया, हो हल्ला हो गया। इस इयागो ने कहा रोड्रियागो से, जाओ कि तुम जो है बेल बजा दो, बेल बजाओगे Othello आएगा। Othello जो है डेस्डेमोना के साथ एंजॉय कर रहा था, लेकिन Othello फटाफट आया। उसको पहले इयागो ने कहा कि देखिए मैं बताना तो नहीं चाहता, लेकिन मैं सारी बात आपको बता देता हूं।
इयागो ने पूरी की पूरी बात बताई कि ये सब काम किसने किया, कैसियो ने किया, और कैसियो पर पूरा का पूरा इल्जाम लगा दिया। अब जो है Othello कैसियो से गुस्सा हो गया और कहा कि जो मैंने तुम्हें प्रमोशन दिया था, बोले तो तुमको ल्यूटिनेंट बनाया गया था प्रमोट करके, अब जो तुम्हारी रैंक है वो छीन ली जाएगी। अब क्या था, जब ये कैसियो ने ये वाली बात की रैंक मेरी छिन गई तो कैसियो हो गया परेशान। कैसियो भी इयागो के पास आया, बोला मेरी तो सारी प्रतिष्ठा मिट्टी में मिल गई, उस दिन मैंने ज्यादा पी लिया, मामला हो गया गड़बड़। इयागो ने कहा कि तुम परेशान न हो, मेरे पास एक उपाय है और इस उपाय को तुम करके तुम्हारा क्या होने वाला है बेटा, तुम फिर से ल्यूटिनेंट बन जाओगे। कैसियो ने कहा कैसे? कै, इसने इयागो ने कहा कि तुम डेस्डेमोना के पास जाओ, बहुत ही काइंड हार्टेड लेडी है, और अगर डेस्डेमोना से कहोगे कि वो Othello से रिक्वेस्ट करें कि इसको वापस ले लिया जाए, मतलब कहीं ना कहीं मुझे ल्यूटिनेंट फिर से बना दिया जाए। कैसियो ने कहा ठीक है। कैसियो ने अपने प्लान के अकॉर्डिंग क्या किया कि कुछ म्यूजिशियंस को कलेक्ट किया, भेजा कि जाओ जहां पर Othello है वहां पर म्यूजिक वगैरह बजाओ। उन म्यूजिशियंस को भगा दिया गया। कैसियो ने मिलने के लिए तमाम सारी विनती की, एक एक जो है उनके लिए Othello के लिए काम करता था एक किसान, उससे भी रिक्वेस्ट किया, इमलिया से रिक्वेस्ट किया। इसी बीच में इयागो वहां पर आ गया। इयागो ने कहा कि तुम परेशान ना हो, मैं एक काम करता हूं, मैं Othello को यहां से ले ही जाता हूं, तुम आराम से मिल लो, बातचीत कर लो और सारी बातें हो जाएंगी। तो इयागो ने ऐसा इशारा किया कैसियो को, कैसियो ने कहा काम बन गया। अब जो इयागो है और Othello है और कुछ और लोग ये मिल करके जो साइप्रस है, तो साइप्रस के चारों तरफ जो भी वॉल वगैरह थी वो सब निगरानी करने के लिए ये लोग चले गए। अब यहां पर कैसियो को मौका मिला, कैसियो डेस्डेमोना के पास गया और डेस्डेमोना से कहा कि एक काम करो कि देखिए हुआ यह है कि उस दिन मैंने ऐसा ऐसा कर दिया, मुझसे गलती हुई, तो आप जो है Othello से रिक्वेस्ट कीजिए कि मुझे ल्यूटिनेंट फिर से बना लें, मैं उनका भरोसा नहीं तोड़ूंगा। डेस्डेमोना ने कहा कि ठीक है, मैं जो भी संभव मुझसे हेल्प हो सकेगी मैं जरूर हेल्प करूंगी। जैसे ही कैसियो डेस्डेमोना से मिल करके घर से निकलने वाला था, इयागो और Othello का लौटना हुआ। तो अब जैसे ही लौटना हुआ, कैसियो बहुत ज्यादा शर्मिंदा था कि मैंने जो किया वो बहुत गलत था। तो कैसियो अपनी गर्दन झुका करके चुपचाप निकलने लगा। तो Othello ने कहा कि मुझे लगता है ये कैसियो ही था। तो इयागो ने कहा हाँ लगता तो है कि कैसियो है, लेकिन मुझे ये नहीं समझ में आया कि ऐसे आपसे आंखें चुरा करके क्यों निकल करके जा रहा है।
तो इयागो ने जब ऐसा कहा तो Othello को भी थोड़ा सा शक हुआ। इयागो ने कहा कि देखो मुझे ऐसा लगता है कि there is something between Cassio and Desdemona, मुझे लगता है कि कैसियो और डेस्डेमोना के बीच में कुछ अफेयर है, है ना। एक्चुअली में इयागो ने पहले ही कहा था कि डेस्डेमोना की नई नई आग है प्यार की, जब शांत हो जाएगी तो प्यार जो है कहीं और ढूंढेगी, और इसका तो काम ही था डिस्ट्रक्ट, मतलब मारना, किसी भी तरह से इनको खत्म करना। अब उस दिन Othello बहुत ज्यादा अपसेट हो गया। Othello आ गया, घर आया, बैठ गया। अब जो है खाने का टाइम हुआ तो जो डेस्डेमोना है वो आई कि आप आइए, चलिए खाना खाने चलते हैं। कहा मेरी तबीयत ठीक नहीं है। Othello ने वो रुमाल जो है कहा कि आप इसे माथे से लगा लीजिए। रुमाल छोटी थी, वो जो है, जो मतलब हैंकी थी ना वो छोटी थी। सो हैंकी जो छोटी थी इसी वजह से जो है, अ, Othello ने क्या किया कि उसको गिरा दिया। इमिलिया के हाथ वो जो है, जो इमिलिया थी यानी कि जो इयागो की वाइफ थी, इयागो ने अपनी वाइफ से कई बार ये बात कही थी कि कभी मौका मिले तो वो वाली जो रुमाल है वो अगर मिल जाए तो बहुत अच्छा होगा, है ना। इमिलिया को जैसे ही ये हैंकी यहाँ पर गिरी हुई मिली, इमिलिया ने तुरंत ले लिया, कहा ये तो मेरे हस्बैंड जाने कब से मांग रहे हैं, आज अच्छा मौका है ले जाती हूँ। सो इमिलिया ने वो हैंकी जाकर के दे दिया किसको, इसने अपने हस्बैंड इयागो को दे दिया। और इयागो ने क्या किया कि उसको लेकर के इसने कैसियो के रूम में चुपचाप रख दी। इधर अब क्या हुआ कि इधर जब इसने ये रुमाल को रख दिया, इधर जो है Othello चला गया, अपना खाना पीना हुआ, है ना, यस। अब फिर से जो है एक दिन की बात है, एक दिन इयागो ने Othello से कहा कि देखो मैंने जो है, जो आपका सस्पिशन था कि there is something between Desdemona and Cassio, मैंने जो है वो रुमाल देखा है जो है कैसियो के यहां। Othello ने कहा कि अच्छा वो रुमाल देखा है। Othello को ये बात बिल्कुल पूरी मतलब सही लगने लगी थी कि शायद जो है ए, मतलब जो डेस्डेमोना है और कैसियो के बीच में कुछ है। ये जो रुमाल थी ना, तो ये कोई साधारण रुमाल नहीं थी, ये रुमाल जो है Othello की मदर की थी और इस रुमाल को as a token of love Desdemona को उसने दिया था। अब इसे लगता था Othello ने कि जो मेरा प्यार की जो मेरी निशानी थी डेस्डेमोना ने कैसियो को दे दिया। कैसियो ने क्या किया कि कैसियो जो है यही रुमाल लेकर के इसने जो है बियनका को दिया, अपनी मिस्ट्रेस को जो प्रोस्टिट्यूट है इसको दिया और कहा एक काम करो कि एक ऐसी ही कॉपी बना दो, मुझे बहुत पसंद है ये। बाद में बियनका को ये बात पता चली कि ये रुमाल किसी और की है, उसने गुस्से से कैसियो को वापस कर दिया इधर, है ना।
अब क्या हुआ कि <clears throat> इयागो ने इयागो ने जब Othello से कहा कि मैंने वो रुमाल देखा है कैसियो के यहां, तो अब जो है इसको Othello को, Othello ने कहा कि मैं इसका बदला जरूर लेकर के रहूंगा। डेस्डेमोना ने मेरे साथ बेवफाई की और साथ में इस कैसियो ने भी मेरे साथ बहुत बड़ा धोखा किया, इसलिए मैं इनको छोड़ने वाला नहीं हूं। इयागो ने भी लगे हाथ कसम खा ली कि यस, मैं आपकी हेल्प करूंगा, मैं आपके साथ काम करूंगा और कैसे भी हो हम इस कैसियो को मार डालेंगे। ऐसी बात हुई यहां पर। अब जो Othello था, तो Othello को कंटिन्यूअसली यही शक था, यही शक था, है ना। यस, अब एक दिन जो है इयागो ने कहा कि देखो मैं कुछ बातचीत करता हूं कैसियो से और अगर आप चाहें तो आप और पक्का कर देता हूं, आप सुन लीजिए। Othello को इसने छिपा दिया और जाकर के इयागो कैसियो से बात करने लगा। कैसियो से जब इयागो बात कर रहा था तो बियनका के बारे में बात कर रहा था और Othello इतना दूर खड़ा था कि उसे सुनाई भी ना दे कि किसके बारे में बात हो रही है। <coughs> जब इयागो जो है बियनका के बारे में बात करने लगा कैसियो से, तो कैसियो हंसने लगा कि हाँ हाँ सब चल रहा है। Othello को लगा सारी बातें डेस्डेमोना के बारे में हो रही हैं और उसे और भी ज्यादा श्योरिटी हो गई और Othello को लगा कि कैसियो जो है मेरी मॉकरी कर रहा है, है ना। यस, Othello गुस्से में जाता है, डेस्डेमोना के पास जाता है और डेस्डेमोना से कहता है कि you are not less than a whore, तुम किसी प्रोस्टिट्यूट से कम, कम बिल्कुल भी नहीं हो, बिल्कुल भी उससे कम नहीं हो, और उससे खूब ज्यादा लड़ाई करता है। इवन यहां पर जो है, यहां पर जो इमिलिया है, तो इमिलिया कहती है कि नहीं ऐसी कोई बात नहीं है, लेडी बहुत फेथफुल है, लेडी बहुत अच्छी है, है ना। यस, इधर जो इयागो है, इयागो ने रोड्रियागो को कन्विंस किया। किस लिए कन्विंस किया? इसने कहा कि एक काम करो कि कैसे भी जो है कैसियो को मारना है, कैसे भी करके, है ना। यस, अच्छा ऐसा इसलिए क्यों प्लान किया? क्योंकि जो है यहां पर बीच में जो है एक मैसेज आ चुका था। मैसेज आया था वेनिस से, वेनिस से Othello के लिए मैसेज आया था कि देखो अब जो है सारा का सारा काम हो चुका है। मतलब क्या काम हो चुका है? साइप्रस पर जो अटैक होने वाला था वो अटैक हुआ नहीं, इसीलिए अब Othello तुम वापस आ जाओ और साइप्रस में कैसियो को छोड़ आना, ये वाली सूचना आई थी। तो यागो ने कहा कि अगर <coughs> Othello, डेस्डेमोना ये सारे लोग वापस चले गए, कैसियो यहीं रह जाएगा, प्लान हो जाएगा हमारा इनकम्प्लीट। इसीलिए यागो ने रोड्रियागो से कहा कि कैसे भी हो कैसियो को मारना होगा, तभी Othello यहां पर साइप्रस में रुक पाएगा, और अगर रुक गया तो हमारा काम हो जाएगा। रोड्रियागो को भेजा इसने कैसियो के पास कि देखो तुम जाओ और कैसियो से लड़ो, और जब लड़ोगे तो तुम उसको मार देना। लेकिन रोड्रियागो कैसियो को नहीं मार पाता।
रोड्रियागो जो है कैसियो को नहीं मार पाता। अब जब ये नहीं मार पाता तो ये जो है इयागो ने एक काम किया, इयागो ने खुद ही रोड्रियागो को मार दिया। क्यों? क्योंकि अगर ये बात पता चल गई कि इयागो सब कर रहा है तो फिर क्या होगा, इसीलिए इसने उसको मार दिया और कैसियो को बुरी तरह से वुंड कर दिया, घायल कर दिया। और ये कोई जाने ना तो ये सारा का सारा काम इसने अंधेरे में किया, बहुत ही अच्छे तरीके से। ओके, अब इया-, रोड्रियागो किसी से मुंह ना खोल पाए कि किसने क्या किया, कैसियो को क्या किया, इसीलिए ये सारा कुछ काम किया। दूसरी तरफ गाइज Othello जो है वो डेस्डेमोना के पास जाता है और डेस्डेमोना से कहता है कि एक काम करना, बेड पर मेरा इंतजार करना और इमलिया को जाने के लिए कह देना तुम कि इमलिया तुम जाओ और मुझे तुमसे कुछ बात करनी है। या Othello जाता है डेस्डेमोना के पास, डेस्डेमोना बेड में जाती है, वो सो चुकी होती, लेकिन क्योंकि ये बहुत ज्यादा गुस्से से भरा था, इसे लग रहा था कि मेरे साथ टोटली गलत हुआ है, तो यहां पर ये Othello जो है डेस्डेमोना को मार देता है। Othello से डेस्डेमोना एक्सप्लेन करने की कोशिश करती है, लेकिन एक्सप्लेनेशन नहीं सुनना है उसको, क्योंकि उसे लगता है कि मेरे साथ बेवफाई हुई, मेरे साथ गलत हुआ है। इसी बीच में इमलिया आ जाती है और इमलिया जब देखती है तो Othello बताता है कि मैंने डेस्डेमोना को मार दिया, और ये वाली बात बताता है ये Othello इस इमलिया से कि मेरे साथ ये बेवफाई कर रही थी। उसने कहा इमलिया ने कि नहीं माय लॉर्ड, आपके साथ उसने कोई गलत नहीं किया, कोई बेवफाई नहीं की। इयागो भी वहां पर पहुंच जाता है। इमलिया बताना चाहती है कि क्या हुआ था। Othello ने कहा कि मुझे इयागो ने बताया था कि जो हैंकी है वो कैसियो के पास है और कैसियो और डेस्डेमोना के बीच में कुछ चल रहा है। तो एमिलिया बताती है कि एक्चुअली my Lord, वो जो हैंकी थी वो हैंकी मैंने इयागो को चोरी करके दी थी। इयागो आ जाता है, इसे साइलेंट करना चाहता है, उसी समय Othello इस पर अटैक कर देता है। और भी लोग आ जाते हैं जैसे लॉडविको एंड ऑल, तो ये लोग आ जाते हैं और जब आ जाते हैं तो फिर क्या, इसे Othello को मारने से मतलब रोकते हैं कि तुम इयागो को नहीं मारो। ओथे जो इयागो है, इयागो ने अपनी वाइफ इमिलिया को ही मार दिया कि इसका मुंह हो जाए बंद, क्योंकि इमिलिया ने पूरी की पूरी बात डिस्क्लोज कर दी थी Othello, Othello को, और Othello को यहां पर रियलाइज हो रहा था कि उसने बहुत बड़ी मिस्टेक की, उसने इयागो को वुंड कर दिया। और वुंड करने के बाद क्योंकि, अ, Othello के पास एक हिडन जो है, अ, छोटा सा खंजर था जिससे उसने अपने आप को भी स्टैब कर दिया और अपने आप को मार लिया।
लॉडविको जो थे तो उन्होंने इयागो को अरेस्ट किया और ऑर्डर दिया कि इसको एक्सक्यूट कर दिया जाना चाहिए, इसके साथ भी बहुत गलत होना चाहिए। क्यों? क्योंकि अब Othello नहीं रहा, डेस्डेमोना नहीं रही, एमिलिया नहीं रही, रोड्रियागो नहीं रहा, और इसके बाद इधर ये कैसियो जो था वो वुंडेड था। सो इसके साथ ही दोस्तों ये प्ले जो है आपका खत्म हो जाता है। Othello ने डेस्डेमोना अपनी बिलवेड को बिना इस जजमेंट के कि रियली क्या मतलब जज किए कि क्या वो रियली में बेवफा थी या नहीं थी, ये बिना जाने इसने सारा कुछ काम कर दिया। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही, मिलेंगे आपसे अगले वीडियोस में, तब तक के लिए नमस्कार। I hope so कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। प्लीज लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर आप नए हैं, और हाँ शेयर जरूर कीजिएगा अगर आपको पसंद आई। और अगर आप हमारे कोर्सेज से जुड़ना चाहते हैं, Literature Lovers App को डाउनलोड कीजिए या फिर इन नंबर्स पर हमसे जानकारी आप ले सकते हैं, हमारी टीम आपकी हेल्प जरूर करेगी। Thank you so much.